मरवाडी मेडी आप देख रहे हैं राजिस्तान के पस्चीमी हिस्सों में आज मोसम में फिर बदलाव देखने को मिला है उत्तर भारत में एक्टिव हुए पस्चीमी विक्सोप के असर से राजिस्तान के पस्चीमी हिस्सों में आज हलके बादल चाये रहे पीकानेर बाड मेर जैसल मेर जोदपूर पीकानेर नागोर समेत कई इस्तानों पर सुबह से ही हलके बादल चाये हुए हैं वेसे आपको बता दूँ आज तो यह पस्चीमी विक्सोप ज्यादा असर नहीं दिखा पाएगा लेकिन अगले 24 घंटों के दोरान राजिस्तान के कई छेत्रों में मोसम में बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है आने वाले 24 घंटों के दोरान राजिस्तान के मोसम में बड़ा बदलाव आएगा मोसम के अंदर जैपूर के अनुसार पूरवी राजिस्तान के उदेपूर अजमेर कोटा वे जैपूर संभग में 13 और 14 मार्च को दो फैर के बाद मेग गरजन के साथ कहीं कहीं पर हलकी बारिस वे अचानक तेज हवाएं दर्ज होने की संभावना है और पश्ची में राजिस्तान के जोदपूर संभग वे गंगानगर हनुमानगर जीलो में 13 मार्च को दो फैर बाद मध्यम दर्जे के थंडर इश्ट्रोम यानि की अचानक बादल बारिस ओलावरष्टी और बिजली चमकने जैसी गतिवीदियां देखने को मिल सकती है और उसके बाद 16 और 17 मार्च को एक और नया पश्ची में विक्सोब सक्री होने से फिर से थंडर इश्ट्रोम की गतिवीदियों में बडोतरी होने की परबल संभवना है मोसम इभग की अनुसार 13 मार्च को भीलवाडा बूंदी जैपूर सवाई माद्दोपूर सीरोही टोंक बाडमेर जालोर और नागोर के कुछ इससे पाली जिले में बारिस होने की संभावना है कुछ इस्तानों पर अचानक 30 से लेकर 40 किलोमेटर परती घंटा की रबतार से तेज हवाएं भी चल सकती है वहीं देखिए रविवार को राज्जे के अधिकांस भागों में तापमान में 2 से लेकर 6 डिगरी सेलसेस तक की बडोतरी दर्ज की गई है पिछले 24 गंटों में सबसे अधिक तापमान बाड मेर में 37.2 डिगरी वे फलोदी में 37.3 डिगरी दर्ज किया गया रबी की फसलें इस समय पकाव ले रही है और तापमान में आ रहे है उतार चडाव का असर फसलों पर पढ़ने के कारण किसानों की चिंता बढ़ती जा रही है और लगातार एक के बाद एक आ रहे पस्ची में विक्सोब भी किसानों की चिंताएं लगातार बढ़ा रहे हैं लेकिन किसानों के लिए फिलहल बड़ी अपडेट ये है आगामी दिनों में राज्ये में दो बेक टू बेक पस्ची में विक्सोब सक्रिय होंगे पहला 13 और 14 मार्च को यह 13 और 14 मार्च वाला विक्सोब थोड़ा कमजोर होगा लेकिन दूसरा जो 16 और 17 मार्च को एक और विक्सोब सक्रिय होगा वह थोड़ा सा मजबूत होगा लेकिन बड़ी बात यह है यह दोनों ही विक्सोब राजिस्तान के कई जिलों में अपना असर जरूर दिखाएंगे इन सिस्टमों की वज़े से परदेश में 13 और 14 मार्च को परदेश के कुछ जिलों के कुछ इस्तानों पर गरज के साथ कहीं कहीं पर बुंदा बांदी की भी संभावना है और इन दोनों विक्सोब की वज़े से परदेश के कई इस्तानों का मोसम 4-5 दिनों तक बिगडा हुआ दिखाई देगा यही थी परदेश के मोसम को लेकर बड़ी अपडेट आगे मोसम विबाक से जो भी कोई नई जानकारी आती है तो उसको लेकर अगले वीडियो के माद्यम से मैं आपको अपडेट करने की कोशिस करूँगा